Good morning to everyone. Class last video explanation में हमने हमारा टॉपिक पढ़ा था पैकिंग एफिशिएंसी यानी संकुलन दक्षता। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा topic structure of ionic solids यानी आयनिक ठोसों की संरचना तथा डिफेक्ट्स इन क्रिस्टल्स यानी कि क्रिस्टल में दोष या जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर होते हैं, क्रिस्टल की जो संरचना होती है, उनमें पाई जाने वाले कुछ दोष या अपूर्णताएँ। ये दो टॉपिक जैसे हम कंप्लीट करेंगे तो हमारा जो ये सॉलिड स्टेट चैप्टर चल रहा है ठोस अवस्था, वो खत्म हो जाएगा। ये दो हमारे लास्ट टॉपिक हैं। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ आयनिक ठोसों की संरचना यानी कि स्ट्रक्चर ऑफ आयनिक सॉलिड्स। तो ये देखिए, जो आयनिक क्रिस्टल्स होते हैं इसमें हमारे दो तरह के आइटम्स प्रेजेंट होंगे, एक हमारा कैटायन और एक होगा हमारा एनायन। तो यहाँ पर इन्होंने ए को कैटायन माना है यानी धन आयन माना है और बी को एनायन यानी ऋण आयन माना है और इनके अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग तीन तरह के स्ट्रक्चर इन्होंने हमें बताए हैं। एक ए बी टाइप स्ट्रक्चर है, ए बी टाइप स्ट्रक्चर में एक कैटायन एक एनायन होगा। दूसरा हमारा ए बी टू टाइप है जिसमें एक कैटायन दो एनायन होंगे यानी एक धनायन तथा दो ऋणायन होंगे। और तीसरा है हमारा A to B type structure जिसमें हमारे दो कैटायन और एक एनायन होगा यानी कि दो धनायन होंगे तथा एक जो है वो ऋणायन होगा। ए बी टाइप के स्ट्रक्चर में जो तीन हमारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं वो है NaCl प्रकार की संरचना है, दूसरी ZnS है जिंक सल्फाइड टाइप की स्ट्रक्चर है और तीसरा है हमारा C S C L caesium chloride के जैसे जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी संरचना यहाँ पर बताई गई है। इसका जो रेशियो दिया गया है सिक्स इस टू सिक्स दिया हुआ है, ZnS का रेशियो फोर इस टू फोर और सी एस सी एल का रेशियो एट इस टू एट। ये अनुपात क्या है ये अभी आप जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। इसके बाद कैल्शियम फ्लोराइड जो कि ए बी टू टाइप का हमारा क्रिस्टल है, इसमें कैल्शियम फ्लोराइड में जो रेशियो दिया गया है वो एट इस टू फोर दिया हुआ है क्योंकि ये दोनों two two is to one के रेशियो में है तो इस वजह से इनका जो यहाँ पर रेशियो है स्ट्रक्चर का वो एट इस टू फोर है। और वहीं पर N A two O sodium oxide जो है इसमें जो रेशियो दिया गया है वो फोर इस टू एट दिया है। तो ये हमारे आयनिक कंपाउंड्स हैं जिनमें तीन तरह के आयनिक कंपाउंड हमें पढ़ने हैं, उनके स्ट्रक्चर पढ़ने। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ए एक्स प्रकार के क्रिस्टलों की संरचना। तो ये जो ए एक्स टाइप के क्रिस्टल्स का जो स्ट्रक्चर है इसमें जो एग्जांपल हमें दिया गया है सबसे पहला वो दिया है NaCl। यहीं पर मैं आपको ये बताता चलूं कि NaCl के जैसे और कौन से मॉलिक्यूल हैं जो इस तरह की क्रिस्टल स्ट्रक्चर शो करते हैं, तो वो है हमारे AgF silver fluoride, AgCl silver chloride, AgBr silver bromide, NH4Cl ammonium chloride, NH4Br ammonium bromide etcetera. ये जो हमारे आयंस होंगे, जो एग्जाम्पल होंगे, इनमें सोडियम क्लोराइड के जैसा ही क्रिस्टल स्ट्रक्चर यानी क्रिस्टल संरचना पाई जाएगी। और सोडियम क्लोराइड में जो एक यूनिट सेल होती है, जो एकक सेल होती है, वो फेस सेंटर्ड क्यूबिक क्रिस्टल होती है, यानी कि फलक केंद्रित घनीय संरचना जो है उसमें पाई जाती है।
तो ये जो है NaCl का इस तरह से स्ट्रक्चर होता है फेस सेंटर्ड। एक तरफ इन्होंने फेस में Cl ion लिया हुआ है, दूसरे तरफ फेस में इन्होंने Na ion जो है वो लिया हुआ है, और नीचे एक पूरे क्रिस्टल का स्ट्रक्चर लिया। ये तो एक सिंगल यूनिट हो गई, एक इकाई हो गई, और ऐसी कई सारी इकाइयां जब आपस में जुड़ेंगी तो एक क्रिस्टल का वो क्या करेंगी, निर्माण करेंगी। तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वो सोडियम क्लोराइड में पाया जाता है। अब देखिए क्लोराइड आयन का साइज जो है वो सो, जो सोडियम आयन है उससे थोड़ा सा बड़ा होता है। वैसे भी जो एनायन होते हैं हमारे, जो ऋण आयन होते हैं, उनका साइज जो है वो धन आयन की अपेक्षा थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि धन आयनों में इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, जिसके कारण उनका साइज क्या हो जाता है, छोटा। तो यहाँ पर ये जो आप बड़े स्फेयर देख रहे हैं येलो कलर के, वो आपके Cl minus ion को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और जो छोटे आप स्फेयर देख रहे हैं वो Na plus ion को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दो Cl minus के बीच में एक Na होगा और दो Na के बीच में जो है एक Cl minus, यानी कि यहाँ पर Na और Cl जो है वो अल्टरनेट ऑर्डर पे लेकिन एक फिक्स पोजीशन पे प्रेजेंट है। इस इस स्ट्रक्चर को बनाते समय जो सबसे मेन पॉइंट हमें ध्यान देना है वो ये है कि ये जो फेस सेंटर्ड अरेंजमेंट होता है, ये जो फलक केंद्रित घनीय व्यवस्था होती है, इसमें अष्टफलकीय अंतराकोशीय रिक्ति पाई जाती है, यानी कि यहाँ पर जो वॉइड पाई जाती है वो ऑक्टाहेड्रल इंटरस्टिशियल वॉइड पाई जाती है, जो कि Na plus या Cl minus दोनों में से किसी भी आयन के थ्रू ऑक्यूपाई की जा सकती है। यानी Na plus या Cl minus कोई भी आयन जो है उस रिक्ति को क्या कर सकता है, घेर सकता है। जो Na plus का FCC जालक होगा, यानी Na plus का जो क्रिस्टल होगा, उसमें जो हमारी ऑक्टाहेड्रल वॉइड होगी उसके बीच में क्या पाए जाएंगे, Cl minus होंगे। और Cl minus ion का जो FCC crystal होगा, फेस सेंटर्ड क्रिस्टल होगा, यानी फलक केंद्रीय केंद्रित घनीय जालक होगा, उसकी रिक्तियों में Na plus ion क्या होंगे, उपस्थित होंगे। इस तरह से जालक में प्रत्येक Cl minus ion अष्टफलकीय रूप से छह Na plus ion द्वारा तथा प्रत्येक Na plus ion अष्टफलकीय रूप से छह Cl minus आयनों द्वारा घिरा होता है। ये जो है ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हमारा क्रिस्टल लैटिस होगा उसमें एक Cl minus जो है वो छह Na plus ion से और एक Na plus जो है वो छह Cl minus ion से क्या होता है, सराउंडेड होता है। इसीलिए इनका जो रेशियो दिया था वो कितना दिया था, सिक्स is to six का रेशियो। तो ये ध्यान रखेंगे, NaCl में जो एक क्रिस्टल को बनाने के लिए जो दोनों का रेशियो रहता है वो कितना रहता है, सिक्स is to six का। जो वॉइड पाई जाती है, जो रिक्ति पाई जाती है वो कैसी होती है, वो ऑक्टाहेड्रल होती है, अष्टफलकीय होती है, तथा इनका जो स्ट्रक्चर होता है, जो अरेंजमेंट होता है, जो व्यवस्था होती है, वो फेस सेंटर्ड क्यूबिक क्रिस्टल की होती है।
एंड इसके जो और एग्जाम्पल हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। तो ये आपको ये पॉइंट जो है इस तरह से याद रखने हैं। अगर आपसे स्ट्रक्चर जो है वो पूछा जाता है, ये क्वेश्चन एक नंबर के मार्क्स में भी पूछ लिया जाता है कि NaCl जो है वो कितने रेशियो का स्ट्रक्चर शो करता है, या NaCl में एक Na जो है उसके चारों तरफ कितने Cl पाए जाते हैं, या एक Cl के चारों तरफ कितने Na plus ion पाए जाते हैं, तो कितने सिक्स। इसके बाद जो सी एस सी एल का क्रिस्टल होता है ये होता है हमारा बॉडी सेंटर्ड, यानी कि ये अंतः केंद्रित या काया केंद्रित घनीय व्यवस्था में उपस्थित होता है। इसमें दो केस पॉसिबल हैं, या तो Cl माइनस कॉर्नर पे पाए जाएँगे तो Cs जो है वो बॉडी के सेंटर में पाया जाएगा, क्योंकि दो Cl माइनस एक साथ नहीं हो सकते और दो सी सी एस जो है आयन वो एक साथ नहीं हो सकते। तो या तो बॉडी सेंटर में क्या पाया जाएगा, C S plus ion present होगा यानी कि अंतः केंद्र में, या फिर सी एस माइनस आयन जो है वो कॉर्नर्स पे प्रेजेंट होगा और जो सी एल माइनस आयन है वो बॉडी सेंटर में पाया जाएगा। इनमें से दो अरेंजमेंट जो है वो पॉसिबल हो सकते हैं। और अब आप ध्यान से देखिए, अगर सी एस प्लस को यानी सीजियम प्लस आयन को, जो धनायन हमारा, उसको बीच में रख दें तो उसके चारों तरफ कितने सी एल माइनस पाए जाएँगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक पीछे आठ, आठ कोनों पर सी एल माइनस उपस्थित होंगे। तो उस अवस्था में इनका जो अनुपात हो गया वो कितना हो जाता है, एट इस टू एट का। इसीलिए इनमें जो रेशियो पाया जा रहा था वो क्या था, एट इस टू एट का रेशियो प्रेजेंट था। फिर इसके बाद इसमें जो और एग्जाम्पल पाए जाते हैं हमारे सी एस सी एल के जैसी संरचना प्रदर्शित करने वाले जो अन्य उदाहरण हैं देख लीजिए, ये है हमारे C S B R, C S I यानी caesium bromide, caesium iodide, thallium chloride, thallium bromide, thallium iodide. तो ये हमारे जो है इसके कुछ और एग्जाम्पल इस तरह से यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद जिंक सल्फाइड जो एग्जाम्पल था उसमें हमारे दो तरह की स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं, जिंक ब्लेंड संरचना और वुडजाइट संरचना। इसमें बस आपको एग्जाम्पल याद रखना है और ये याद रखना है कि इसमें किस तरह का स्ट्रक्चर पाया जाता है। तो इसकी संरचना में प्रति एकक सेल जो होती है वो फलक केंद्रित व्यवस्था में उपस्थित होती है, यानी फेस सेंटर्ड प्रेजेंट होती है। पहले वाले में किसमें, जिंक ब्लेंड में face centred cubic crystal arrangement पाया जाता है, यानी फलक केंद्रित घनीय व्यवस्था होती है। कुछ इस तरह का इसमें स्ट्रक्चर पाया जाता है, जहाँ पर ये सल्फाइड आयन है हमारा और ये जिंक, मतलब रेड से सल्फाइड आयन को और ग्रीन से जिंक आयन को शो किया गया है। दूसरा जो इसका अरेंजमेंट हो सकता है वो है हमारा वुर्जाइट स्ट्रक्चर के फॉर्म में, यानी वुर्जाइट संरचना के रूप में। बट यहाँ पर हमारा क्यूबिक क्रिस्टल नहीं प्रेजेंट होता है, इसीलिए इसको आपको याद नहीं करना है, बस एग्जाम्पल देख लेना है। इसका जो संरचना होती है, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, षटकोणीय एकक सेल होती है, यानी कि हेक्सागोनल यूनिट स्ट्रक्चर जो है इसमें पाया जाता है। अगर आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो आपको हेक्सागन बनता हुआ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इसको आपको याद नहीं रखना है, सिर्फ ये याद रखना है कि वुडजाइट में जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है वो किस तरह का होता है, तो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर इसमें पाया जाता है। इसके साथ हमारे ए बी टाइप के जो तीनों एग्जाम्पल थे वो खत्म होते हैं। अब चलते हैं ए बी टू या ए टू एक्स टाइप के जो हमारे क्रिस्टल्स थे उनका स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर ये बी की जगह पर इन्होंने एक्स ले लिया है, उसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो दो तरह के स्ट्रक्चर बचे हमारे, एक ए एक्स टू टाइप और दूसरा क्या हो सकता है A two X type. A X two type में जो एग्जाम्पल दिया है वो है कैल्शियम फ्लोराइड का। कैल्शियम फ्लोराइड में फॉर्मूला बन जाएगा सी ए एफ टू का, तो कैल्शियम जो कि धन आयन है वो एक पाया जा रहा है और फ्लोराइड आयन का रेशियो जो है वो उसका क्या हो गया, डबल हो गया। तो इनकी जो उप सहसंयोजन संख्याएँ हैं, ये जो अनुपात है, ये इनकी उप सहसंयोजन संख्याओं का दिया हुआ है, यानी कि NaCl के केस में जो सिक्स इस टू सिक्स था वो उन दोनों के कोऑर्डिनेशन नंबर थे, दोनों की उप सहसंयोजन संख्याएँ थी। और मैंने आपको बताया भी हुआ है कि उप सहसंयोजन संख्या कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है कि एक आयन के चारों तरफ कितने और आयन प्रेजेंट हो सकते हैं। तो एक Na के चारों तरफ कितने थे, छह क्लोराइड आयन थे, और एक क्लोराइड आयन के चारों तरफ कितने थे, सिक्स Na plus ion थे, इसीलिए इन दोनों का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना था, सिक्स इस टू सिक्स। अब यहाँ पर क्योंकि एक कैल्शियम के कंपैरिजन में यहाँ पर दो फ्लोराइड आयन है, उसके अकॉर्डिंग एक कैल्शियम के चारों तरफ जो है वो डबल फ्लोराइड आयन क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। इसी वजह से कैल्शियम का कोऑर्डिनेशन नंबर एट है यहाँ पर, तो फ्लोराइड आयन का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, फोर है। इनमें जो स्ट्रक्चर पाया जाता है वो कैसा पाया जाता है, देखिए इसमें जो कैल्शियम आयन है हमारा, जो कैल्शियम धनायन होता है वो घनीय निबिड़ संकुलित संरचना बनाता है, यानी कि ये क्यूबिक क्लोज्ड पैकिंग जो है वो यहाँ पर अंदर फॉर्म कर लेता है, जिसमें जो हमारा कैल्शियम आयन है वो एक क्यूब के आठ कॉर्नर और साथ में फेसेस जो है हमारे, वहाँ फेसेस पर कैल्शियम आयन प्रेजेंट होता है। और जो फ्लोराइड आयन होते हैं हमारे, वो हमारे टेट्राहेड्रल जो हमारी वॉइड मैंने आपको पढ़ाई थी, चतुष्फलकीय अंतराकोशीय रिक्तियां पढ़ाई थी, वहां पर उन वॉइड्स में टेट्राहेड्रल जो वॉइड्स बनेंगी इनके बीच में, वहां पर जाकर के हमारे फ्लोराइड आयन जो है वो प्रेजेंट होंगे। इस तरह से एक कैल्शियम आयन के चारों तरफ जो है वो आठ फ्लोराइड आयन जो है वो प्रेजेंट होते हैं, और इसीलिए जो कैल्शियम है उसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर है यहाँ पर कितना दिया है, एट दिया है। और एक फ्लोरीन के चारों तरफ केवल चार जो है कैल्शियम आयन वो प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए फ्लोरीन का जो यहाँ पर रेशियो दिया हुआ है कोऑर्डिनेशन नंबर का वो फोर दिया हुआ है। तो इनके बीच में एट इस टू फोर का रेशियो होता है इनके कोऑर्डिनेशन नंबर यानी कि उपसहसंयोजन संख्याओं में। इसके बाद जो दूसरा टाइप है हमारा वो ए टू एक्स टाइप है। सोडियम ऑक्साइड का एग्जाम्पल लिया है, एन ए टू ओ, यहाँ पर कैटायन दो है, एनायन एक है, और इसीलिए इनके कोऑर्डिनेशन नंबर का जो रेशियो है वो ठीक उल्टा हो जाएगा। अब क्या है, अभी सोडियम जो है वो डबल पाया जा रहा है ऑक्सीजन से, तो ऑक्सीजन का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा वो सोडियम से क्या हो जाएगा, डबल। बस ये आपको याद रखना है यहाँ पर फोर इस टू एट।
और कुछ इस तरह का क्रिस्टल जो है वो फॉर्म होता है। एंड इन शॉर्ट अगर आपको इतना कुछ नहीं याद रखना है तो ये एक टेबल आपकी दी हुई है, इस टेबल को अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको जो एग्जाम्पल्स हैं वो याद हो जाएँगे। जो एग्जाम्पल मेन है वो NaCl का एग्जाम्पल है, जिंक सल्फाइड का एग्जाम्पल है और CsCl। ये तीन एग्जाम्पल जो हैं यही सबसे ज़्यादा आपके पूछे आते हैं, इसीलिए इन पर इतना ज़्यादा फोकस जो है वो नहीं किया गया है। तो इनके एग्जाम्पल, इनका कोऑर्डिनेशन नंबर, किस तरह की वॉइड्स पाई जा रही हैं और किस तरह का क्यूबिक क्रिस्टल पाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और इसी के साथ हमारा जो टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ आयनिक सॉलिड यानी आयनिक ठोसों की संरचना, ये खत्म होता है। Now our next topic is imperfection और defect in structure of crystal, यानी कि क्रिस्टल संरचनाओं में अपूर्णता या दोष। जब हमारे कैटायन या एनायन अपने अपने स्थानों में उपस्थित होते हैं, जिस जो उनको स्थान दिया गया है वहाँ पर उपस्थित होते हैं, तो एक पूर्ण क्रिस्टल जो है हमें प्राप्त होता है, कंप्लीट क्रिस्टल मिलता है। लेकिन हम जानते हैं कि कोई भी चीज़ दुनिया में आइडल नहीं हो सकती। इसी तरह से यहाँ पर जो हमारे क्रिस्टल्स होते हैं इनमें भी कुछ तरह के इम्परफेक्शन यानी कि कुछ तरह के इनमें डिफेक्ट्स पाए जाते हैं। ये डिफेक्ट्स तब अराइज होते हैं जब कोई आयन जो है, चाहे वो कैटायन हो या एनायन हो, वो अपनी प्लेस से डिस्प्लेस हो जाता है। तो दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो सिर्फ अपने स्थान से हटे लेकिन वो अपने क्रिस्टल के अंदर ही रहे, उसकी जो इंटरस्टिशियल साइट होती है, जो अंतर अंतरा स्थान होता है, अंतरिक्ति होती है, वहाँ पर उपस्थित हो, या फिर वो पूरे के पूरे क्रिस्टल से ही क्या हो जाए, अपना स्थान छोड़कर पूरे क्रिस्टल से ही बाहर निकल आए। तो इसके आधार पर यहाँ पर दो तरह के दोष पाए जाते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले चार्ट दिखा देता हूँ डिफेक्ट्स का। तो हमारे जो क्रिस्टल डिफेक्ट्स हैं, जो क्रिस्टल दोष हैं, उन्हें तीन भागों में बांटा गया है। एक पॉइंट डिफेक्ट होता है, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक डिफेक्ट होता है, तीसरा लीनियर डिफेक्ट होता है। पॉइंट डिफेक्ट को दोबारा से दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक स्टाइकोमेट्रिक और दूसरा नॉन स्टाइकोमेट्रिक। स्टाइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स में जो रेशियो होता है, आपके कैटायंस और एनायंस का जो रेशियो होता है उसमें चेंज होता है, एंड नॉन स्टाइकोमेट्रिक में, सॉरी थोड़ा सा आ, उल्टा हो गया, स्टाइकोमेट्री यानी स्टाइकोमेट्री का मतलब ही होता है कि जो हमारे आयन हैं, चाहे वो कैटायन हो चाहे एनायन हो, उनके बीच जो आयनों की संख्या है उसमें कोई परिवर्तन ना हो, यानी कि जो नंबर ऑफ आयंस हैं कैटायन और एनायन, उनमें जो रेशियो रहेगा वो उनका सेम रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। जबकि नॉन स्टाइकोमेट्रिक में यानी कि नॉन स्टाइकोमेट्री में जो हमारा आयन का जो रेशियो है कैटायन और एनायन के बीच का, यानी धन आयन और ऋण आयन के बीच का जो अनुपात है वो परिवर्तित हो जाता है। दोनों में से कोई या तो बढ़ जाएगा या कोई घट जाएगा, जिसकी वजह से उनका रेशियो क्या होगा, चेंज होगा। जबकि यहाँ पर क्या होगा, स्टाइकोमेट्रिक में जो कैटायन है और एनायन है उनके नंबर्स में अगर चेंज होगा तो दोनों के नंबर सेम रेशियो से चेंज होते हैं, यानी कि दोनों के जो संख्याएँ हैं वो एक समान अनुपात में परिवर्तित होती हैं। ये जो स्टाइकोमेट्री दोष है ये दो साइंटिस्ट ने खोजा था, एक शॉटकी और एक फ्रैंकल ने।
इसीलिए ये दो अलग अलग तरह के दोष पाए जाते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है Schottky and Frenkel defect. And दूसरा जो है हमारा नॉन स्टाइकोमेट्रिक, जो कि है धातु आधिक्य दोष तथा धातु न्यूनता दोष, जिसे हम मेटल एक्सेस और मेटल डेफिशिएंट डिफेक्ट कहते हैं। मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूं कि इसमें क्या होने वाला है इन दोनों में, क्योंकि यही हमारे सिलेबस में इलेक्ट्रॉनिक डिफेक्ट और लीनियर डिफेक्ट अभी हमें नहीं पढ़ना है। तो स्टाइकोमेट्रिक यानी कि स्टाइकोमिति दोष वो होगा जिसमें धनायन तथा ऋण आयन की संख्याओं में कोई भी परिवर्तन ना हो। इनमें से जो सबसे पहला डिफेक्ट है शॉटकी डिफेक्ट, क्या कहता है कि जब कोई क्रिस्ट, जब किसी क्रिस्टल में कैटायन या एनायन इनमें से कोई भी एक अपने स्थान को छोड़कर क्रिस्टल सिस्टम, क्रिस्टल निकाय से बाहर चला जाता है, तो चार्ज को बनाए रखने के लिए यानी उदासीनता को बनाए रखने के लिए, न्यूट्रलिटी को मेंटेन करने के लिए उसी के नेचर का दूसरा जो एनायन होता है वो भी क्रिस्टल को छोड़ करके बाहर चला जाता है। और यहाँ पर दो तरह के अनऑक्यूपाइड या जिन्हें हम रिक्त स्थान कहते हैं वो उत्पन्न हो जाते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल उन्होंने लिया कि एक क्रिस्टल है जिसमें A plus B minus A plus B minus A plus B minus इस तरह से जो कैटायंस और एनायंस हैं अपनी फिक्स पोजीशन पर पाए जा रहे थे, बट इसको हीट करने की वजह से या कोई इसमें कोई केमिकल मिला दिया, किसी वजह से इसमें कैटायन या एनायन यानी धनायन या ऋण आयन में से कोई एक जो है वो अपने स्थान को छोड़कर चला गया। फॉर सपोज एक समय के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पर 10 कैटायन और 10 एनायन थे, यानी कि 10 एनायन धन आयन और 10 ऋण आयन थे, उनमें से एक धनायन चला गया, एक कैटायन चला गया, तो अभी कैटायन कितने बचेंगे, 9 बचेंगे, एनायन अभी भी कितने बचेंगे, 10 बचेंगे। तो उस कंडीशन में न्यूट्रलिटी जो है वो टूट जाएगी, उदासीनता खत्म हो जाएगी, क्योंकि अब धन आयन कम हो जाएंगे, ऋण आयन ज्यादा। तो न्यूट्रलिटी को बनाए रखने के लिए, यहाँ पर उदासीनता को बनाए रखने के लिए तुरंत एक विपरीत आवेश का आयन, जैसे धनायन पहले गया था तो अभी जो ऋण आयन होगा वो भी अपनी जगह को छोड़ करके क्या होगा, वहां से निकल जाएगा, जिसके कारण कैटायन और एनायन के जो नंबर्स हैं एक दूसरे के कंपैरिजन में, एक दूसरे की तुलना में जो दोनों संख्याएं हैं धनायन और ऋणायन की, वो बराबर रहती हैं और जो उदासीनता है वो बनी रहती है। इस तरह का दोष जब किसी क्रिस्टल में उत्पन्न होता है, इस तरह का डिफेक्ट जब किसी क्रिस्टल में अराइज होता है तो उसे शॉटकी डिफेक्ट कहा जाता है, यानी शॉटकी दोष के नाम से जाना जाता है। एंड इस तरह के डिफेक्ट में जो हमारा पूरा क्रिस्टल होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहता है, यानी कि विद्युत उदासीन रहता है, क्योंकि रिक्ति उत्पन्न करने वाले धन आयन तथा ऋणायनों की संख्या जो है वो सदैव समान होती है। अब इस डिफेक्ट को आपको एग्जाम में कैसे लिखना है, तो ये स्ट्रक्चर बनाना है और जो पॉइंट्स मैंने अभी आपको बोले कि फॉर सपोज़ कि एक कैटायन जो है वो अपनी स्पेस को छोड़कर, अपनी जगह को छोड़ करके क्रिस्टल से बाहर निकल जाता है तो उदासीनता को बनाए रखने के लिए यानी न्यूट्रलिटी को मेंटेन रखने के लिए एक एनायन भी अपने स्थान को छोड़ देता है और इस तरह से क्रिस्टल में दो रिक्तियाँ उत्पन्न हो जाती हैं जिन्हें छिद्र कहा जाता है, जिन्हें होल्स कहा जाता है। एंड इस तरह के डिफेक्ट को, इस तरह के दोष को शॉटकी डिफेक्ट के नाम से जाना जाता है। शॉटकी डिफेक्ट के अंदर जो एनायन और कैटायन का जो रेशियो है वो सेम रहता है और इसीलिए ये एक स्टाइकोमेट्रिक यानी स्टाइकोमिति दोष है, जिसमें जो हमारा पूरा का पूरा क्रिस्टल है वो विद्युत उदासीन रहता है यानी कि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहता है। और इसके जो एग्जाम्पल है हमारे वह है sodium chloride, caesium chloride, potassium bromide, potassium chloride और सिल्वर ब्रोमाइड एटसेट्रा। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा डिफेक्ट आता है वो है फ्रैंकल डिफेक्ट और इसे डिसलोकेशन डिफेक्ट भी कहा जाता है यानी विस्थापन दोष भी कहते हैं। और ये दोष कब उत्पन्न होता है देखिएगा, जब हमारे क्रिस्टल सिस्टम में, क्रिस्टल निकाय में कोई एक कैटायन या एनायन यानी कि कोई धनायन या ऋणायन जो है वो अपने स्थान से हटकर आयनों के मध्य में जो खाली रिक्ति पाई जाती है, अंतराकाशी स्थान पाया जाता है, इस प्लेस को, ये जैसे आप आयंस देख रहे हैं स्फीयर के फॉर्म में, इनके बीच में जो स्पेस प्रेजेंट है इसे इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं, अंतराकाशी स्थान कहते हैं। तो इस तरह के दोष में क्रिस्टल के अंदर कोई भी एक धनायन या ऋण आयन जो है वो अपने स्थान को छोड़कर उस अंतराकाशी स्थान को ग्रहण कर लेता है, अपने आसपास के इंटरस्टिशियल साइट को ऑक्यूपाई कर लेता है, जिसकी वजह से उस क्रिस्टल के अंदर एक वॉइड, एक रिक्ति उत्पन्न हो जाती है तथा इसमें एक दोष आ जाता है। इस तरह के दोष आने पर भी जो उदासीनता है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी है, विद्युत उदासीनता है, वो बनी रहती है, क्योंकि अपना स्थान छोड़ने वाला धनायन जो है वो पूरे क्रिस्टल से बाहर नहीं जाता है, वो क्रिस्टल के अंदर ही प्रेजेंट इंटरस्टिशियल साइट में उपस्थित होता है, अंतराकाशी स्थान में उपस्थित होता है, जिसके कारण धन आयन तथा ऋण आयन यानी कि कैटायन और एनायन के नंबर्स में, उनके रेशियो में कोई भी चेंज नहीं आता है। और इसीलिए इसे डिसलोकेशन डिफेक्ट भी कहा जाता है, यानी कि विस्थापन दोष भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो कैटायन या एनायन था वो सिर्फ अपनी प्लेस से क्या हो गया है, डिसलोकेट हो गया है। तो आपको इसको भी इसी फॉर्म में एग्जाम्पल बना लेना है, इस एग्जाम्पल को एक्सप्लेन कर देना है जो भी वर्ड्स मैंने कहे। एंड इसके अलावा कभी-कभी शॉटकी और फ्रैंकल में डिफरेंस भी पूछ ले जाते हैं, दो नंबर या तीन नंबर से ज़्यादा में ये क्वेश्चन नहीं आएगा।